बिहार की राजनिती इन दिनों काफी चर्चा में है और इस चर्चा का केंद्र हैं सूबे के मुखिया नितीश कुमार जो की एक बार फिर पाला बदलने वाले हैं यानि कि इंडिया घट बंदन को धोखा देकर एंडिये के पाले में जाने वाले हैं सूतरों के मुताबिक नए फॉर्मूले के तहट नितीश ही सीम होंगे यानि कि मोहरे बदल रहे हैं लेकिन वजीर नितीश ही है लेकिन ऐसा पहली बार नहीं है जब नितीश कुमार बीच मजधार में किसी को छोड़ कर जा रहे हो इससे पहले भी वो कई बार ऐसा करके लोग उन्हें सो चौरानवे में पाला बदला फिर जोर्ज फर्नांडिस ललन सिंग के साथ मिलकर उन्हें सो चौरानवे में नितीश ने समता पार्टी बनाई 1995 के वधान सभा चुनाओ के लिए सम्ता पार्टी ने वामदलो के साथ गटबंदन किया लेकिन काम्याभी नहीं मिलने पर वामदलो का हाथ छोड़ एंडिये का दामन थाम लिया 1996 में दूसरी बार पल्टी मारते हुए नितेश कुमार एंडिये में शामिल हो गए एंडिये में नरेंद्र मोदी को अधिक तवज्जो दिये जाने के कारण 2010 में नितेश ने मुख्य मंत्री पद चोड़ दिया इसके बाद 2015 में तीसरी बार पल्टी मारते हुए उन्होंने महागटबंदन बनाया और गधान सभा चुनाओं से ठीक पहले सीम की कुरसी पर बैठ गए महागटबंदन के साथ उन्होंने 2017 तक सरकार चलाई फिर जब टेजस्वी यादव का नाम IRCTC घोचाले में आया तो चौथी बार नितेश महागटबंदन से इनाता तोड़ कर BJP के साथ हो गए 2020 के चुनाओं में फिर से नितेश को दिक्कत होने लगी क्योंकि जेडी यू को 43 सीटे ही मिली इसके बाद उन्होंने 2022 में पांचवी बार पल्टी मारते हुए IRJD और कॉंग्रेस के साथ मिलकर सरकार बना ली फिलहाल ये आंकड़े ये बताने के लिए काफी है कि ऐसे ही नहीं उन्हें राजनीती के पल्टूराम का तमगा मिला है तकरीबं डेड साल के बाद नितेश कुमार का मन फिर से डोल गया है वो दोबारा से BJP के साथ हांत मिलाने की सोच रहे हैं और सरकार बनाने की कबायत में भी जुट गए हैं सूत्रों की माने तो बिहार में 28 जनवरी को NDA की सरकार बन सकती है क्योंकि उसी दिन मुख्यमंत्री पत से स्तीफा दे कर फिर से BJP के समर्थन से सरकार बनाएंगे मुख्यमंत्री निती शी रहेंगे जबकि BJP के कोटे से दो डिप्टी सीम हो सकते हैं